Welcome back to Vikram tutorial channel. आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल Vikram tutorial पे। आज से मैं एक नई सीरीज स्टार्ट कर रहा हूं। जो विद्यार्थी, जो स्टूडेंट्स CTET, BTET, JTET या अदर टीचिंग वाला एग्जाम का तैयारी करते हैं, उसके लिए ये वीडियो बहुत फायदेमंद होने वाला है। और आने वाले दिनों में आप लोग को इसमें सीटेट, BTET और, और भी अदर टीचिंग एग्जामिनेशन जो देंगे उसके लिए बहुत ही फायदेमंद वीडियो बनाने वाला हूँ। तो ये वीडियो देखिए और अ-, अगर अच्छा लगे तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालिए, ताकि मैं, अ, और भी मोटिवेट होकर के आप लोग को अदर और भी अलग-अलग सब्जेक्ट का वीडियो दे सकूं, चाहे पेडागोजी का हो, हिंदी का हो, इंग्लिश का हो या मैथमेटिक्स का हो या साइंस का हो। तो और मैं अपने बारे में एक चीज़ बता दूं कि मैंने लगातार 2018-2019 के दो बार एग्जाम में क्वालिफाई किया हूं और नेक्स्ट एग्जाम में भी क्वालिफाई ज़रूर करूंगा। तो सबसे पहले मैं बता दूं, मेरे चैनल को फॉलो करें। मेरे चैनल का नाम है Vikram tutorial, जहां पे मैं देता हूं बेहतरीन नॉलेज। तो बेहतरीन नॉलेज के साथ साथ मेरे चैनल में और भी चीज़ों के, चीज़ों को देखने के लिए ज़रूर ही आ, सब्सक्राइब कर लें और अगर अच्छा लगे तो ज़रूर से ज़रूर अपने दोस्तों तक भी मेरे चैनल के बारे में बताएं। तो चलिए बिना देर किए आज मैं हिंदी का प्रीवियस ईयर जो कि पिछले साल ही पूछा गया था, उससे उस पर आधारित जो क्वेश्चन पूछा गया है वो मैं आप लोग को बताऊंगा और इसका एक्सप्लेनेशन नहीं करूंगा। एक्सप्लेनेशन के लिए आप लोग को कमेंट करना होगा। जितना ज़्यादा कमेंट होगा उतना ही मैं मोटिवेट होकर के नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर अलग-अलग सब्जेक्ट में उसका एक्सप्लेनेशन भी करूंगा। तो आज का वीडियो देखते हैं कि आप लोगों को कितना फ़ायदा पहुंचाता है। तो आप लोग देखिए और आंसर करने का प्रयास कीजिए, और मैं आंसर भी बगल में लिखा हूं। तो चलिए सबसे पहला क्वेश्चन पे बात करते हैं। उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा सीखने में पाठ्यपुस्तक के अतिरिक्त कौन सी संसाधन सामग्री सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? पहला ऑप्शन है कविता पाठ, दूसरा ऑप्शन है आयु अनुरूप साहित्य, तीसरा ऑप्शन है समाचार पत्र और चौथा ऑप्शन है रेडियो नाटक। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, आयु अनुरूप साहित्य। ओके दोस्तों, आइए बढ़ते हैं दूसरा क्वेश्चन नंबर पे। गणित, विज्ञान आदि विषयों की कक्षाओं में भी बच्चे भाषा सीखते हैं, यह विचार ऑप्शन नंबर ए पूर्णतः असत्य है, दूसरा ऑप्शन है आंशिक रूप से सत्य है, तीसरा ऑप्शन है निराधार है, या चौथा ऑप्शन है पूर्णतः सत्य है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी पूर्णतः सत्य है। देखिए ये सारे क्वेश्चन देखिए बहुत आसान है, थोड़ा सा अगर दिमाग लगाएंगे तो आप आराम से सीटेट क्वालिफाई कर सकते हैं। अगर मैं क्वालिफाई कर सकता हूं तो आप लोग आराम से क्वालिफाई कर सकते हैं। तो कुछ भी नहीं है, आप लोग को लगातार कंटिन्यू प्रैक्टिस करना है। अगर एक दो या दो महीने भी आप अगर कोशिश करते हैं तो आप आराम से सीटेट क्वालिफाई कर सकते हैं। और अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगता है और आप लोग चाहते हैं कि मैं वीडियो बनाऊं तो आप लोग कमेंट कीजिए, ठीक है। आइए बढ़ते हैं तीसरा नंबर क्वेश्चन पे। उच्च प्राथमिक स्तर पर पाठ्यपुस्तकों में हिंदीतर भाषा को ही जगह मिलनी चाहिए ताकि बच्चे, पहला ऑप्शन है हिंदीतर भाषा साहित्यकारों से परिचित हो सके, सामाजिक संस्कृति से परिचित हो सके, ये सभी या भाषा के विभिन्न रंगतों से परिचित हो सके। तो इसका आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे दोस्तों ये सभी। और, और ये ज़्यादातर जो ऑप्शन रहता है ये सभी प्रायः 90% में जो होता है ये सभी ही आंसर होता है। क्वेश्चन नंबर चार, बच्चे भाषा तब बेहतर तरीके से सीखते हैं जब ए नंबर ऑप्शन भाषा का समृद्ध परिवेश हो, सरल साहित्य का चयन हो, या तीसरा ऑप्शन है परीक्षाओं का आयोजन हो, या चौथा ऑप्शन अनेक पाठ्य पुस्तकें हो। तो देखिए अगर थोड़ा सा भी, थोड़ा सा भी अगर आप माइंड लगाते हैं तो इस तरह के प्रश्न का आंसर आराम से बता सकते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, भाषा का समृद्ध परिवेश हो। क्वेश्चन नंबर पांच की ओर बढ़ते हैं। उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा आकलन की दृष्टि से सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। पहला ऑप्शन है जांच सूची, दूसरा ऑप्शन है साक्षात्कार सूची, तीसरा ऑप्शन है लिखित परीक्षा, या चौथा ऑप्शन है अवलोकन। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों डी नंबर, अवलोकन। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, छठा नंबर, द्वितीय भाषा की पाठ्यचर्या में पाठ्यचर्या का एक लक्ष्य है प्राकृतिक भाषा ज्ञान में अर्जित दक्षता के अनुरूप डैश दक्षता प्राप्त करना। तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सर्वोच्च, औसत, बुनियादी या उच्च। तो इसका आंसर हो जाएगा बुनियादी। तो इस प्रकार से मैं आगे बढ़ता हूं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो जैसे जैसे मैं बढ़ता हूं क्वेश्चन नंबर हम लोग को मिलता है क्वेश्चन नंबर सात। तो क्वेश्चन नंबर सात में क्या बोल रहा है प्यारे दोस्तों, भाषा के विभिन्न कौशलों को डैश रूप में पढ़ाने की अनुशंसा की जाती है, एकीकृत, उच्च, निम्न या क्रमिक। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, ऑप्शन नंबर ए एकीकृत। व्याकरण शिक्षण की कौन सी विधि अपेक्षाकृत प्रभावी है? निगमन विधि, सूत्र विधि, पाठ्यपुस्तक विधि या आगमन विधि। तो इसका आंसर हो जाएगा आगमन विधि, यानी ऑप्शन नंबर डी। और ये क्वेश्चन आप आराम से बता सकते हैं क्योंकि इस तरह के प्रश्न आप जरूर से जरूर आप लोग जब BEd कर रहे होंगे तो उसमें देखे भी होंगे। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा की पाठ्य पुस्तक में रक्त और हमारा शरीर पाठ शामिल करने का विचार डैश से जुड़ा है। संपूर्ण पाठ्यचर्या में भाषा, हिंदी भाषा की विभिन्न रंगतों, विज्ञान संबंधी शब्दावली या विषयों की विभिन्न भाषाओं। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, हिंदी भाषा की विभिन्न रंगतों। तो जितना भी क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ और आप देख पा रहे होंगे आंसर, और इस सबका आंसर मैं लिख चुका हूँ, तो आप लोग जरूर देखेंगे इससे क्या आपको फायदा हो पा रहा है। और आप लोग कोशिश कीजिएगा और भी जितना भी क्वेश्चन आता है उसे सॉल्व करने का। त्रिभाषा फॉर्मूला भारत की डैश की चुनौतियों और डैश को संबोधित करने का एक प्रयास है। पहला ऑप्शन समस्याओं, अवसरों, भाषा स्थिति और संस्कृति, भाषा स्थिति और अवसरों, संस्कृति और समाधानों। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, भाषा स्थिति और अवसरों। आइए बढ़ते हैं ग्यारह नंबर क्वेश्चन में। लिखने की क्षमता का विकास बोलने, सुनने और पढ़ने की क्षमता की संगति में होना चाहिए। यह विचार डैश है, पूर्णतः सत्य है, आंशिक रूप से सत्य है, पूर्णतः निराधार है या पूर्णतः असत्य है। तो इसका आंसर हो जाएगा पूर्णतः सत्य है। तो जो पूर्णतः, देखिए ये क्वेश्चन ऐसे भी इजी है, क्यों इजी है ये आप लोग समझ सकते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह, पढ़ा पढ़ने का अर्थ है, पहला ऑप्शन है वर्णमाला का ज्ञान, वाक्यों को पढ़ना, शब्दों को पढ़ना या पढ़कर समझना। तो ऑप्शन नंबर डी पढ़कर समझना। और मेरा एक टिप्स है, जो भी पढ़ें सटीक पढ़ें और जो भी पढ़ें मस्त पढ़ें और हमेशा खुश रहें, क्योंकि अगर आप खुश रहते हैं तो आप किसी भी चीज़ को अच्छी तरह से हैंडल कर पाते हैं। तो अपने जीवन में उदास बिल्कुल न रहें, अच्छी अच्छी चीज़ों को सोचें, क्योंकि आप भावी टीचर हैं। तो आप लोग ज़बरदस्त पढ़ें और मेरे Vikram tutorial चैनल पे ज़रूर ज़रूर फॉलो करें। और अगर अच्छा लगे तो आप लोग वीडियो को लाइक कर दें और सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आने वाले दिनों में आप लोग को प्रीवियस ईयर का जितना भी सीटेट का क्वेश्चन आया हुआ है मैं उसको सॉल्व करके आप लोग को दूंगा और उम्मीद है कि आप लोग इसे पसंद करेंगे। तो आज के वीडियो में इतना ही देखा, आगे वीडियो में आप लोगों को ज़बरदस्त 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 चीज़ मिलने वाला है। तब तक आप लोग बने रहे मेरे चैनल पे। आज के वीडियो को देखने के लिए आप सभी को तहे दिल से धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।